नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर कीर्ति है। मैं एक कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हूँ, साथ ही साथ एक सेक्सुअल डिसऑर्डर स्पेशलिस्ट हूँ। आज हम डिस्कस करते हैं कि रात में या दिन में सपनों में क्या सेक्स के बारे में सोचना गलत है, क्या ये कोई प्रॉब्लमेटिक बात है या फिर ये क्या इंडिकेट करते हैं। तो पहला चीज़ है कि हम थोड़े से इसके बारे में विस्तार से समझेंगे कि क्या ये सपने आना बुरी बात है या ख़राब। तो देखिए, बहुत सारे रिसर्च के बाद पता चला और ये पब्लिश्ड डाटा है कि तिरासी प्रतिशत लोगों को सेक्स के सपने आते हैं रात में, जो कि 83 परसेंट है। और ये कोई छोटा नंबर नहीं है, बहुत ही बड़ा नंबर है। इसका मतलब है ये बहुत ही कॉमन है। दूसरी बात है, हर पांचवा सपना एक व्यक्ति का, वो चाहे मर्द हो या औरत हो, उनको सेक्स के बारे में ही आता है। अब ये किस किस थीम पे ज़्यादातर आते हैं? देखिए, कभी आता है कि आप अपने एक्स के साथ सेक्स कर रहे हो, वो आता है। दूसरा है आप अपने पार्टनर के ऊपर चीटिंग कर रहे हो, उसके बारे में आता है। या फिर अपने टीचर्स या फिर अपने जूनियर्स के साथ सेक्स करते हुए सपना आता है। या फिर आपको किसी स्ट्रेंज या फिर अननोन व्यक्ति के साथ सेक्स करने के लिए भी सपना आता है। तो क्या इस प्रकार के सपने आना बुरी बात है? क्योंकि भारत देश में बहुत सारे युवा पीढ़ी के पुरुषों को और लड़कियों को ऐसा लगता है कि ऐसे सपने आना मतलब हम ख़राब हो चुके हैं, हम भटक गए हैं और अंदर ही अंदर बहुत गिल्ट फील करते हैं और ख़ुद को कोसते रहते हैं। तो जब भी ऐसे सपने आते हैं, ध्यान में ये रखना है कि ऐसे सपने आना normal है। सेक्सुअल आकर्षण जब ज़्यादा बढ़ जाती है तो स्ट्रेंजर्स के साथ सेक्स के सपने आने लगते हैं। दूसरा चीज़ है, अगर आप लोनली फील कर रहे हो या फिर आपका करंट पार्टनर ऐसा व्यवहार कर रहा है जो कि आपके एक्स पार्टनर जैसा है, तब आपको एक्स पार्टनर के साथ वाले सेक्स के सपने आते हैं। तीसरा चीज़ होता है, अगर आपको कोई अथॉरिटी फिगर के साथ सेक्स के सपने आ रहे हैं, इसका मतलब है कि आप चाहते हो कि और कोई व्यक्ति जब भी आपके साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में है वो इनिशिएटिव ले। या फिर कभी कभार बस ऐसा ही हो सकता है कि आप लोनली फील कर रहे हो और आपका सेक्स ड्राइव ज़्यादा है और आपको इसके बारे में अपने पार्टनर के साथ बात करना है, और ऐसा नहीं है कि जो सपने आप देख रहे हो वो सारा चीज़ हकीकत है। जैसे कोई व्यक्ति हमारे पास आते हैं और बोलते हैं कि मैं अपने पार्टनर पे चीटिंग कर रहा था और मैंने ये सपना देखा तो मैं अभी चीट कर रहा हूँ, तो ऐसा बात नहीं होता है। ये सिर्फ दर्शाता है कि आपका सेक्सुअल ड्राइव ज़्यादा है और इसके बारे में आपको अपने पार्टनर के साथ डिस्कस करना चाहिए। अगर उसके बाद भी समाधान नहीं हो पाता है तो एक स्पेशलिस्ट से बात कीजिए ताकि इन चीज़ों को सिस्टमेटिकली डील करा जाए और किसी भी रूप से अपने आप को कोसना या गिल्ट फील करना इसका समाधान नहीं है।